हेल्दी और फिट रहने के लिए लोग कुछ न कुछ और काफी हद तक अलग-अलग तरीके ट्राइक करते ही रहते हैं हेल्दी खाना एंड एक्सेसाइज करना तो इन में से एक है बट क्या आपने सोचा है अपने दोनों पैरों को ऊपर करने से भी आपके सहत को कई फाइदे हो सकते हैं तो चलिए अब शुरू करने से पहले हमारे चानल से लेटिट अपडेट पाने के लिए हमारी चानल आसकाई गुरू को सब्सक्राइब करना ना भूले तो देखते हैं कि पैरों को ऊपर हवे में रखके पूरे 20 मिनिट रखने से क्या-क्या फाइदे हो सकते हैं सबसे पहला फाइदा आपके रख्त का प्रवर यानि कि ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है जिससे आपके पूरे शरीर को तीजी से सभी दिशा में ऑक्सिजन की मात्रा ज्यादा मिलने लगती है और आपको ज्यादा तंदरुस्ती महसूस होगी आपके दिल तक खून का संचर ज्यादा और बड़ी तेजी से होगा इससे आपके पूरे शरीर को ज्यादा से ज्यादा ओक्सिजन का फाइदा मिलता है अगर आपके पैरों में कहीं जमी हुई सूजन है तो इस क्रिया के वज़े से वो भी निकल जाती है दूसरा फाइदा आपकी पाचन शक्ति को बढ़ाती है जब आपके पैरों को हवे में उठाते हो आप ग्रेविटी यानि की गुरुत्वकर्शन के विप्रित पैरों को उपर उठा के अपने पेट के मसिल्स का वोक आउट करते है जो खाना पचाने के लिए जिम्मेदार ह होती है इससे अपकी पेट की चरबी भी घट जाती है और खाना भी आसानी से पच जाता है तीसरा फाइदा आपकी नर्वस सिस्टम यानि की आपके तंत्री का यंतों का बड़ा आराम मिलता है जब आप पैरों को उपर हवे में उठाते हैं तो आप तेजी से ज्यादा से ज्यादा ऑक्सिजन अंदर लेते हैं और आपके शरीर के सभी कोशिकाव में ज्यादा से ज्यादा ऑक्सिजन का प्रवा होता है जिससे आपके मसल्स पर से तान हट जाता है और आपके मसल्स बिल्कुल रिलेक्सट फील करते हैं मतलब मान लीजे प्रानायम योगा करने के फाइदे जैसे ही होते हैं चौथा फाइदा आपको अच्छी नीन दाती है नीन दिना आने की एक सबसे खास वज़ा होती है स्ट्रेस और टेंशन लेकिन इस पोजिशन पर पेरों को उपर रखने से आपकी बॉड़ी ज्यादा रिलेक्स हो जाती है और आप एक बच्छे की तरह चर्ट से सो जाते हो और ये एक कुद्रती इलाज है नीन दिना आने की समस्या के हलका और काफी असरदार भी है पाच्वा फाइदा इससे फाइदा तो जरूर होगा तो ये था एक कुद्रती नुस का आपके बहुत सारे समस्या का दिवार पे तिका के 20 मिनिट पेरों को हवे में उपर रखने से आपको कुछ ऐसे फाइदे होते हैं जो आपने सोचा भी नहीं था तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो के लिए इतना ही अगर आपको इससे और भी फाइदा हुआ है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखे हमारा वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए अगले वीडियो तक के लिए अल्विदा दोस्तों, धन्यवाई